तो देखिए सिंटैक्स के दूसरे चैप्टर में आज हम लोग नाउन का अध्ययन करेंगे। अब तक आपको आर्टिकल की मिस्टेक बताया गया, कहाँ ए एन द लगता है या कहाँ नहीं लगता है। अब आपको बताया जाए कि नाउन का बहुवचन कहाँ प्रयोग होता है, कहाँ एक वचन में प्रयोग होता है, किस नाउन के साथ एक वचन की वर्ब लगेगी, किस नाउन के साथ बहुवचन की वर्ब लगेगी। अब देखिए वर्ब को समझने के लिए कि एक वचन के लिए बहुवचन, नाउन को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि नाउन या प्रोनाउन ही किसी वाक्य का सब्जेक्ट होता है। ठीक, तो आपको यही समझना है कि एक वचन का नाउन कौन सा है, कौन सा बहुवचन का है, तो उसी हिसाब से तभी तो वर्ब लगेगी। तो इसलिए चलिए देखते हैं रूल बाय, मतलब रूल एक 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 करके वन बाय वन देखते हैं। पहला रूल हमारा क्या कह रहा है, ध्यान से देखिए, किताब में सब कुछ लिखा गया, वाक्य भी दिया गया। कुछ नाउन के सिंगुलर और प्लूरल समान रूप में रहते हैं, यानी कुछ ऐसे नाउन हैं एक वचन हो चाहे बहुवचन बराबर ही रहते हैं, कोई यस या यस वगैरह जोड़ने की जरूरत नहीं होती है। जैसे कौन कौन से नाउन है, सीप है, डियर है, स्वाइन है, भेड़ है, हिरन है, सुअर है। स्वाइन माने सुअर। हाँ, स्वाइन फ्लू एक बीमारी फैली थी सुअर से कुछ दिन पहले, तो स्वाइन माने सुअर, इससे आपको नहीं भूलेगा। क्लियर। इनका नंबर इनके साथ प्रयुक्त होने वाले वर्ब से होता है, मतलब इनके साथ अगर एक वचन की वर्ब लगा दोगे तो एक वचन मान लिया जाएगा इनको, नहीं तो बहुवचन की वर्ब बहुवचन, माने आप जो बताना चाहते हो उसी हिसाब से इनके साथ वर्ब लगाओ। क्लियर। सीप इज ग्रेजिंग, एक भेड़ चर रही है तो सीप इज ग्रेजिंग कहोगे। See the many sheep are grazing, कई भेड़ें चर रही हैं इन द फील्ड, खेत में। अगर मेनी लगा दिया गया इसका मतलब कई हैं, तो, तो सीप के साथ इसलिए आर लगाया गया। क्लियर हो गया ना। The deer was running in the forest, एक हिरन यहाँ फॉरेस्ट में दौड़ रहा था, तो the deer are sitting in the field, माने हिरन खेत में बैठे हुए हैं या मैदान में बैठे हुए हैं, फील्ड माने मैदान भी होता। अब यहाँ जानते बात यह है, परीक्षा में ऐसे कैसे आगे जानते हो, परीक्षा में ऐसे आ जाएगा कि सीप में यस जोड़ देगा, सीप्स कह देगा। अब जैसे मेनी सीप है ना तो मेनी सीप्स कर देगा। आप सोचो कई भेड़ है, यस सही है, लेकिन यस लगता नहीं तो इसलिए वो हटा दिया जाएगा। और जैसे सीप में पहले वाले में सीप्स कर देगा तो आर लगा देगा, तब भी आपको यस हटा देना है। क्लियर। अब मेनी के साथ अगर जैसे मान लीजिए सीप लिख दिया है लेकिन इज लगाए तब भी आपको आर करना पड़ेगा, ठीक है ना, क्योंकि मेनी माने कई कई भेड़ है, जब संकेत हमको मिल जा रहा है तो उसी हिसाब से वर्ब लगाना पड़ेगा। अगर संकेत नहीं मिल रहा, चाहे एक वचन की लगा दे वर्ब चाहे बहुवचन की, दोनों सही है। बात समझ गए ना। चलिए अब हमको दूसरे रूल की तरफ चलते हैं। दूसरा रूल हमारा कह रहा है कि यदि स्कोर, स्कोर माने होता है कौड़ी, एक तो स्कोर माने रन बनाना, लेकिन स्कोर माने यहाँ नाउन है तो कौड़ी होती, कौड़ी क्या होती है, एक मापन इकाई होती है। जैसे एक दर्जन में बारह होता है ना संख्या, तो उसी तरह से एक स्कोर में बीस होता है। क्लियर। हंड्रेड थाउजेंड डोजन के पूर्व संख्या होती है तो यस नहीं लगाते हैं। संख्या का मतलब अगर इनके पहले एक दो तीन चार वन टू थ्री फोर आ जाएगा तो हम इनमें यस नहीं जोड़ेंगे स्कोर डोजन वगैरह में। क्लियर।
देखो वाक्य नंबर एक और दो दिया भी है, उदाहरण भी आप तुरंत देख भी लीजिए। I bought three dozen mangoes, तो डोजन में देखिए तीन आया इसके पहले ना, तो डोजन में यस नहीं जोड़ा जाएगा भाई, उसके बाद वाले नाउन में तो जोड़ा जाएगा लेकिन इसमें नहीं जोड़ा जाएगा। क्लियर? क्यों नहीं जोड़ा जाएगा थोड़ा और स्पष्ट कर दे रहे हैं, क्योंकि ये नाउन से पहले आता तो ना एडजेक्टिव का काम करता है और एडजेक्टिव में यस जोड़ा नहीं जाता है। क्लियर? अगला, my father gave me five hundred rupees, rupees आपका नाउन है तो इसके पहले हंड्रेड के पहले देखिए फाइव आया है, तो ये फाइव हंड्रेड एडजेक्टिव काम कर रहा है, तो इसमें भी यस जोड़ा नहीं जा रहा है। अब देखिए आगे बढ़े, किंतु ये उनके पूर्व संख्या नहीं होती है तो बहुवचन बनाने के लिए यस लगाते हैं, उनके बाद ऑफ भी लगाते हैं। यानी इन सभी के बाद जो है, इन सभी के पहले अगर संख्या नहीं रहे ना तब इसमें यस भी जोड़ा जाएगा, ऑफो जोड़ा जाएगा। क्लियर? उदाहरण देखते हैं आगे का, दूसरे के बाद वाला, हंड्रेड्स ऑफ रुपीज। अब देखिए thousands of persons, dozens of seats है कि नहीं है, इनके पहले वन टू थ्री फोर नहीं आया ना, तो इसमें यस भी जोड़ा गया, ऑफ भी जोड़ा गया, उसका अर्थ भी तो चेंज हो जाता है। हिंदी में भी बहुवचन आता है। जैसे तीसरे का अर्थ hundreds of rupees were spent, माने सैकड़ों सैकड़ों रुपए खर्च हो गए। दूसरे का अर्थ होगा dozens of persons gathered there, दर्जनों व्यक्ति वहाँ उपस्थित हुए, सॉरी थाउजेंड्स ऑफ पर्सन्स, हजारों व्यक्ति। तो dozens of seats are vacant, दर्जनों सीटें खाली हैं। तो जब दर्जनों कहेंगे, सैकड़ों कहेंगे, हजारों कहेंगे तो बहुवचन की वर्ब लगेगा। तो इस तरह से ये सभी मतलब बहुवचन की वर्ब इनके साथ लगती हैं। अगला रूल देखते हैं, रूल नंबर तीन, बहुवचन की वर्ब लगती है और इनके बाद ऑफ रहता तो यस भी जोड़ा जाता है, और इनके बाद नाउन भी प्लूरल आता है, इतना ध्यान देना। ऑफ जोड़ रहने संख्या नहीं रहेगी तो इसमें यस भी जोड़ा जाएगा, ऑफ भी लिखा जाएगा, प्लूरल नाउन इसके बाद आएगा, प्लूरल वर्ब आएगी, इतना कॉन्सेप्ट है। चलिए आगे, रूल तीन हमारा क्या कह रहा है, कह रहा है कि कुछ नाउन देखने में सिंगुलर लगते हैं लेकिन अर्थ में प्लूरल यानी बहुवचन होते हैं। इनके बाद प्लूरल वर्ब प्रयोग होता है, जब है प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब भी लगेगा। इसमें कौन कौन से नाउन है, जैसे पाल्ट्री, कैटल, पीपुल। पाल्ट्री माने होता है घरेलू मुर्गी, पाल्ट्री फार्म सुने होंगे, मुर्गी पालन केंद्र। बत्तख, हाँ बत्तख भी होता है मतलब एक प्रकार की, तो उसको भी पोल्ट्री कह देते हैं। वर्मिन, वर्मिन माने होता है अन्न इत्यादि को हानि पहुंचाने वाला कीड़ा, कोई भी जैसे जानवर जो अन्न को कुतर के खाने वाला होता है उसको हम वर्मिन कह देंगे, ठीक है। जेंट्री माने सब भी लोग होता है, पुलिस माने पुलिस जान ही रहे हो, मिलिट्री माने सैनिक होता है जानते हैं, पब्लिक माने जनता आदि शब्दों में यस नहीं लगाना चाहिए। ध्यान देना, परीक्षा में इनमें यस जरूर लगा देगा, जिसमें बताया जा रहा नहीं लगाना चाहिए तो लगा देगा तो आपको हटाना पड़ेगा। क्लियर? उदाहरण देख लिए, इनकरेक्ट वाक्य दिया, गलत वाक्य दिया, कैसे गलत रहेगा उसको क्या करके सही करना पड़ेगा। इंपॉर्टेंट है, बोर्ड परीक्षा में पूछा गया इसलिए आपको हाईलाइट कर दिया गया है।
तो देखिए, ठीक है, 2020 में पूछा गया दोनों इंपॉर्टेंट है, इसलिए 22 में भी, ठीक है, 22 23 सब सब में इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब देखिए, तो 22 के पेपर तो हो ही गया है, तो 23 में आ सकते हैं, तो देख लेते हैं। कैटल्स आर ग्रेजिंग, कैटल्स में से यस नहीं जोड़ा जाएगा, आर भल बहुवचन तो है ही, वैसे ही आर लगेगा, नहीं तो आप सोचोगे हाँ कैटल्स आर है तो बहुवचन, गलत, आ, यस हटा दीजिए। दूसरा हम the gentry of this town, इस गांव के सभ्य लोग, तो जब सभ्य लोग हैं तो मतलब इज नहीं लगेगा, आर लगेगा, वो बहुवचन शब्द है, ठीक है ना, भले यस नहीं जोड़ा गया। क्लियर। जेंट्री माना होता सज्जन पुरुष, सभ्य लोग। द पुलिस हैज नहीं लगेगा, हैव लगेगा, क्योंकि पुलिस को भी बहुवचन शब्द माना गया पीपुल की तरह, ठीक ना। अगर पुलिस मैन होता तब एक वचन का हैज तब सही रहता, ठीक है, हाँ सिपाही तब एक सिपाही माना जाता, तो मैन नहीं है इसके साथ तो बहुवचन माना जाएगा। The people of America is नहीं रहेगा, आर रहेगा पीपुल के नाते। एक बात यह भी ध्यान देना, ऑफ के बाद वाला नाउन कभी सब्जेक्ट नहीं होता है, ऑफ के पहले वाला जो नाउन रहता है उसी के अकॉर्डिंग वर्ब लगती है। तो यहाँ पीपुल के अनुसार वर्ब लगेगी, ना सोचो कि अमेरिका के अनुसार। क्लियर। अमेरिका के लोग जिनके बारे में बात किया जाए उसे सब्जेक्ट कहते हैं। यहाँ अमेरिका के लोगों के बारे में बात किया जा रहा है, ना कि अमेरिका के बारे में। क्लियर। तो स्थान बताया जा रहा है। नोट देख लेते हैं। पीपुल का अर्थ लोग या जन समूह से होता है, किंतु पीपुल का अर्थ राष्ट्र होता है। जैसे पीपल खाली रहेगा, यस नहीं जुड़ा रहेगा, तो उसका अर्थ हमेशा लोग लिया जाएगा, लेकिन पीपल के साथ यस जोड़ देंगे तो उसका बहुवचन बना देंगे यस जोड़ के, तो वो उसका अर्थ राष्ट्र हो जाएगा। समझ गए कि नहीं? तो इसलिए there are many different peoples in Asia, Asia में कई अलग अलग राष्ट्र हैं। अगर यानी पीपल का अर्थ राष्ट्र के अर्थ में लेना चाहते हैं तो यस लगा सकते हो। अब समझ गए कि नहीं? यस राष्ट्र के अर्थ में नहीं है, लोक के अर्थ में तो यस नहीं लग सकता। राष्ट्र के अर्थ में एक वचन भी कर सकते हो, ए नेशन भी कर सकते हो। Clear? India is a nation, Bharat एक राष्ट्र है। क्लियर? इस तरह से कर सकते हो। पहले एक कविता थी, not gold but only men can make a nation great and strong, nation builders पाठ करके कविता थी कक्षा दस में, उसमें ये लाइन थी, ठीक है। नॉट गोल्ड माने गोल्ड माने वहाँ संपत्ति थी, पैसा, पैसा नहीं, but only men can make a nation great and strong, केवल एक लोग ही राष्ट्र को महान और शक्तिशाली बना सकते हैं, ये बात बात। तो यहाँ ए नेशन कहीं है तो एक राष्ट्र हो जाएगा, नेशंस है तो कई राष्ट्र हो जाएंगे, बाकी sorry people, people, a people तो एक राष्ट्र, पीपल्स तो कई राष्ट्र, केवल पीपल है लोगों के अर्थ में तो बहुवचन ही माना जाएगा। चलिए आगे देखते हैं रूल नंबर चार।
तो ध्यान दे देना पेपर में, अगर जैसे एशिया में कई राष्ट्र अलग अलग राष्ट्र हैं तो इस तरह से अगर राष्ट्र का अर्थ अगर आएगा तो आप वहाँ यस मत हटाना। क्लियर? सही है वहाँ। फिलहाल ऐसा आता नहीं है, ये पीपल वाला आ जा, आ सकता है। दो चौथा रूल है आपका, कुछ नाउन का प्लूरल नहीं होता है, वे केवल सिंगुलर में प्रयोग होते हैं, जैसे scenery, furniture, hair, bread, advice, information, luggage, mischief, poetry, machinery, alphabet, offspring, news. ये जितने शब्द बताए गए हैं इनका बहुवचन हम नहीं बनाते हैं, एक वचन में ये प्रयोग होते हैं, प्लूरल नहीं होता बता रहे हैं ना। अब देखिए जैसे sceneries of Kashmir are beautiful, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वाक्य परीक्षा में आ भी चुका है कई बार। कहना है कश्मीर का दृश्य सुंदर है, तो आपको ये पता है कि सीनरीज, सीनरी का बहुवचन सीनरीज नहीं होता, बताया गया ना। तो आप पहले काम तो आई ई एस को देखिए वाई कर दीजिए, बनाया भी गया करेक्ट करके वाक्य नीचे समझ लीजिए। अब जब सीनरी एक वचन में प्रयोग होता है तो क्या वर्ब are लगेगा, नहीं लगेगा, तो इसको भी आपको इज कर देना पड़ेगा। बात समझ में आ गया ना। उसी तरह से पोएट्रीज नहीं रहेगा, पोएट्री रहेगा तो आर नहीं, इज रहेगा। दूसरा वाक्य जो करेक्ट इनकरेक्ट है ब्लैक वाला देख लीजिए उसका करेक्ट। फर्नीचर्स नहीं रहेगा, फर्नीचर रहेगा तो तब वाज लग जाएगा, ठीक ना। Hair, his hairs have turn grey, hairs का भी बहुवचन बता रहे हैं कि यस नहीं लगेगा तो तब यस नहीं लगेगा तो हैज हो जाएगा, ठीक ना। उसका बाल टर्न ग्रे माने होता पक जाना, पक गया है, भूरा हो गया है, सफ़ेद हो गया है, टर्न ग्रे माने सफ़ेद हो जाना, पक जाना। He gave me many advices, ये देखिए इंपॉर्टेंट है, तो एडवाइसेज वाले अक्सर आया है परीक्षा में कई बार, ठीक है। तो सीनरी और एडवाइस वाला जरूर याद कर लेना। उस वह मुझे कई सलाह दिया। अब देखिए बात यह है कि मेनी एडवाइस कई सलाह दिया, तो एक वचन बता रहे हैं कि होता है, बहुवचन में नहीं होता, लेकिन अब मेनी लग जाने के नाते बहुवचन में लिखना जरूरी पड़ गया है, जरूरी पड़ गया है ना, लेकिन होता नहीं, जरूरी पड़ गया तो उसके लिए भी आपको एक जुगाड़ है बहुवचन इसका बनाने का, यस या यस जोड़ के नहीं दूसरे जुगाड़ से बना सकते हो। वो जुगाड़ क्या है, नीचे आपको दिया गया नोट देख लीजिए पहले, तब इसको पढ़िए पांचवा वाक्य, आपको समझ में आ जाएगा। यानी कि अगर ज़्यादा ज़रूरी हो तो इनका हम बहुवचन बना भी सकते हैं, लेकिन उसको दूसरे तरीके से बनाया जाएगा। देखिए नोट क्या कह रहा है, उपर्युक्त शब्दों के बहुवचन के भाव को प्रकट करने के लिए कुछ शब्दों का प्रयोग करते हैं, जैसे आर्टिकल्स ऑफ फर्नीचर, मतलब फर्नीचर का बहुवचन तो नहीं बनेगा, लेकिन आर्टिकल्स ऑफ फर्नीचर कह देंगे तो फर्नीचर, बहुत से फर्नीचर मान लिए जाएंगे, बहुवचन मान लिया जाएगा। यस जोड़ के नहीं बना सकते हैं, लेकिन आर्टिकल्स ऑफ लगा के हम बना सकते हैं बहुवचन। क्लियर। लोफ्स ऑफ ब्रेड माने होता है रोटियां, ब्रेड माने रोटी, लोफ्स ऑफ ब्रेड माने रोटियां। क्लियर। तो इस तरह से ये बहुवचन बन गया। पीसेज ऑफ एडवाइस माने होता है सलाहें, एडवाइस माने सलाह, पीसेज ऑफ लगा दोगे तो कई सलाह मान लिया जाएगा। एक्ट्स ऑफ मिसचीफ माने होता है शरारतें, मिसचीफ माने शरारत। पीसेज ऑफ इंफॉर्मेशन माने होता है सूचनाएं। क्लियर।
तो देखिए यहाँ दिया गया है, यहाँ मेनी एडवाइसेस तो हम लिख नहीं सकते हैं, पीसेज ऑफ एडवाइस लेकिन लिख सकते हैं। बता, समझ में आ गया क्यों पीसेज ऑफ एडवाइस लिखा गया ना? या तो he gave me a lot of advice कर सकते, एलाट ऑफ माने भी ढेर सारी, या तो मेनी हटा के एलाट ऑफ कर दिए तब एडवाइस लिख सकते हो, तो बिना बहुवचन बनाए ही मान लिया जाएगा, बहुत सी सलाह दिया, एलाट माने ढेर सारा, बहुत सा, ठीक। जैसे कहते हैं thanks a lot, बे thank you very much की जगह thanks a lot भी कहते हैं। तो अब देखिए छठवां वाक्य ही बाट न्यू मशीनरीज, तो मशीनरी का बहुवचन नहीं बनता तो मशीनरी कर दीजिए, वैसे लिख दीजिए। His information are wrong, ये भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन वाला भी आया है एग्जाम में।
मशीनरी मतलब सर?
मशीनरी माना जैसे मशीन से संबंधित जो सामान होते हैं, मशीनरी स्टोर्स लिखा नहीं जाता है, हम हमारे यहाँ मशीन से संबंधित सामान मिलते हैं दुकान पर। अब देखिए his information are wrong, information में यस नहीं लगता तो इन्फॉर्मेशन कर दीजिए, इज लगा दीजिए। वैसे तो इन्फॉर्मेशन का पीसेज ऑफ इन्फॉर्मेशन यहाँ देखिए दिया गया है, कर सकते हो, लेकिन यहाँ हिज के साथ पीसेज ऑफ लिखना कोई ज़रूरी तो है नहीं, मेनी ओनी तो लगा नहीं है कि पीसेज ऑफ लिखना ज़रूरी है, तो आप उसको इज कर दीजिए, इन्फॉर्मेशन से या सटा के इज कर दीजिए। या तो his pieces of information are लगाना चाहो तो, तो आर के पहले पीसेज ऑफ इंफॉर्मेशन लिखना पड़ेगा, उसकी सूचनाएँ तब भी सही है। क्लियर? हाँ। तो रूल नंबर पाँच देखते हैं क्या कह रहा है। यदि कलेक्टिव नाउन से सामूहिक रूप का बोध होता है तो उनके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है, और यदि वह भिन्न भिन्न व्यक्तियों में विभाजित हो जाता है तो उनके साथ प्लूरल वर्ब होता है। जैसे कलेक्टिव नाउन जो होता है समूहवाचक संज्ञा, तो इस, इसका दो कॉन्सेप्ट है। पूरे कह रहे हैं कि अगर समूह का बोध हो सामूहिक रूप का, तो एक वचन की वर्ब लगेगी। क्या लगेगी? एक वचन की। अगर भिन्न भिन्न व्यक्तियों में विभाजित हो जाए, मतलब अलग अलग व्यक्तियों को बताए, तब बहुवचन की वर्ब लगेगी। समझ गए नहीं? उसमें डिवाइडेशन होगा, अलग अलग बंट जाएंगे, तब लोगों को बताया जाएगा, अलग अलग तो बहुवचन लगेगी। जैसे कमेटी, गवर्नमेंट, जूरी, ये इंपॉर्टेंट वर्ड हैं जो अक्सर एग्जाम में आते हैं। कमेटी माने समिति, गवर्नमेंट माने सरकार, जूरी माने होता है न्यायाधीशों का जो समूह होता है उसको जूरी कहते हैं। जैसे अयोध्या और में बाबरी मस्जिद का और राम मंदिर का मामला जब सुनवाई हुई थी तो पांच जज मिलके फैसला दिए थे, तो पांचों जजों के समूह को जूरी कहते हैं। अभी दस परसेंट आरक्षण सुप्रीम कोर्ट से जो फैसला है उसमें भी पांच लोग मिलके दिए थे फैसला, उनको हम जूरी कहते हैं। पांचों लोगों के जजों के समूह को जूरी कहते हैं। ये समूहवाचक शब्द। क्लियर हो गया? ठीक, उदाहरण देख लेते हैं। The committee was were one on this point, committee इस बात पर एक थी, तो यहाँ कमेटी सम-, समूहवाचक संज्ञा के रूप में, क्योंकि एक ही है, कहीं बटा उटा नहीं है, तो इसलिए वर नहीं लगेगा तो वाज लगेगा। क्लियर?
दूसरा देखिए, committee was divided into divided on one point. Committee एक बात पर बट गई, कमेटी थोड़ी ना बटेगी, कमेटी के लोग बट गएंगे एक बात पर। जैसे कुछ लोग दूसरे मत रहे हैं, कुछ लोग तीसरे। अब जैसे इसमें है तीन लोग दस परसेंट आरक्षण देने का फैसले पे सहमति है, तीन तीन परसेंट, तीन लोग, दो लोग नहीं सहमत हुए हैं कि दस परसेंट आरक्षण मिलना चाहिए, लेकिन तीन लोग ज़्यादा थे तो इसलिए मान लिया गया। तो वही चीज़ है, बट गए ना, डिवाइडेड हो गए, तो उसमें क्या लगेगा, वर, लोग बटेंगे कमेटी के, ना कि कमेटी बटेगी। क्लियर? तो आप ट्रिक ये जान लीजिए कि अगर डिवाइड शब्द आ जाएगा तो आप वहाँ बहुवचन की वर्ब लगा देना, अगर वन पॉइंट एक की बात आएगा, डिवाइड नहीं रहेगा तो आप वाज लगा देना। क्लियर? तो ये इसका कॉन्सेप्ट समझ लीजिए।
रूल नंबर छः है आपका, कुछ नाउन्स देखने में प्लूरल लगते हैं लेकिन इनका प्रयोग सिंगुलर नंबर में होता है। जैसे सिविक्स, सिविक्स क्या है, मतलब अर्थ माने होता है नागरिक शास्त्र, ये विषय का नाम है। देखने में आपको लगेगा यस है तो बहुवचन, लेकिन बहुवचन नहीं, क्योंकि विषय का नाम एक वचन होता है। इकोनॉमिक्स माने अर्थशास्त्र होता है, फिजिक्स माने भौतिक शास्त्र या भौतिक विज्ञान, मसी मैकेनिक्स माने मिस्त्री होता है, मैकेनिक्स, और मैथमेटिक्स माने गणित, ये भी विषय का नाम है। न्यूज़ समाचार, इनिंग्स माने होता है पारी, जैसे दो लोग खेलते हैं ना तो कहते हैं हमारी पारी आ गई हम, या ठीक है वही चीज़ है, पारी या बारी, इसको कहते हैं इनिंग्स। तो इस तरह से ये सभी क्या है, यस एंडिंग नाउन हैं। तो देखने में आप कंफ्यूज हो सकते हो कि बहुवचन है, लेकिन ये एक वचन के हैं, यानी एक वचन के हैं मतलब इनके साथ वर्ब भी एक वचन की लगेगी। यहाँ सिंटैक्स में एक वचन का इसलिए बताया गया क्योंकि तभी आप वर्ब इसके साथ सही यूज कर पाएंगे। देखिए physics are a difficult subject, तो फिजिक्स जब सब्जेक्ट रहेगा तो इसके साथ वर्ब क्या लगेगी, आर नहीं लगेगा, इज लगेगा। ठीक, तो ये इंपॉर्टेंट है, 2020 में आया, जो इंपॉर्टेंट उसको हाईलाइट कर दिया हूँ। तो अब देखिए the news of his death are not true, तो न्यूज़ एक वचन है तो इसलिए आर नहीं लगेगा, यहाँ इज लगेगा। ठीक है, तो एक बात यह भी जान लीजिए, ऑफ के बाद वाला कभी सब्जेक्ट नहीं होता, ऑफ के पहले वाला ही सब्जेक्ट होता है। तो न्यूज़ इसमें सब्जेक्ट है क्योंकि ऑफ एक प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्ट माना जाता है, लिखा जाएगा सब। तो न्यूज़ के अनुसार यहाँ इज रहेगा। करेक्ट और इनकरेक्ट दोनों वाक्य थे। रूल नंबर सात देखते हैं, कुछ नाउन्स बहुवचन में ही प्रयुक्त होते हैं, यानी कि ये देखिए ये नाउन ऐसे हैं जो देखने में बहुवचन रहेंगे, यानी यस एंडिंग रहेंगे और बहुवचन के रहेंगे भी। तो इन नाउन का हमको ज्ञान होना चाहिए, क्योंकि ज्ञान रहेगा तभी हम इनके साथ सही ढंग से वर्ब का प्रयोग कर पाएंगे। क्योंकि भाई नाउन अगर वाक्य का सब्जेक्ट आ जाएगा तो अब हमको पता होना चाहिए एक वचन है एक बहुवचन ना, तभी तो हम वर्ब लगाएंगे। उदाहरण इसमें कौन कौन से नाउन आते हैं, स्पेक्टिकल्स चश्मा, सीजर्स माने होता है कैंची, टांग्स माने होता है चिमटा, आर्म्स माने भीख होता है, रिचेज माने धन होता है, ट्राउजर्स माने होता है पायजामा या पैंट भी कह सकते हो, स्पिरिट्स माने होता है उत्साह, थैंक्स माने होता है धन्यवाद।
आर आदि मतलब इत्यादि। अब थोड़ा सा हम ट्रिक बता दे रहे हैं क्यों ये बहुवचन में है, शॉर्ट ट्रिक बता दे रहे हैं। जैसे इसमें जानते हैं कि देखने में बहुवचन लगते भी हैं और रहते भी हैं, मतलब जैसे इसमें कुछ पहनने वाले आइटम्स आते हैं जैसे, तो उसके दो पार्ट रहते हैं। जैसे चश्मा में दो शीशा रहता ना, तो इससे आप ट्रिक बना सकते हैं, तो एक से ज़्यादा क्या बहुवचन माना जाएगा, ठीक। कोई एक शीशा वाला तो पहनने के नहीं, दो शीशे रहेंगे। अब सीजर्स माने कैंची के दो पार्ट रहते हैं, भले एक में रहते हैं तो वो भी बहुवचन इसलिए मान लिया। कैंची में टांग्स में दो पार्ट ऐसे भले एक ही रहता लेकिन दो पार्ट ऐसे पकड़ने के लिए रहता, तो वो उसको बहुवचन मान लीजिए। आर्म्स माने भीख, अच्छा भीख दोगे तो एक दाना तो किसी को दोगे नहीं, अजूरी भर के लाओगे या कुछ तो दोगे तो उसमें भी बहुवचन मान लो। रिचेज माने धन, अगर किसी के पास धन है तो एक ही रुपये तो रहेगा नहीं, ठीक, ज़्यादा ही रहेगा। ट्राउजर्स माने पायजामा में जैसे पहनने का वस्त्र है, इसमें दो मोहड़ी होती है पायजामा में, ठीक, तो इसलिए इसको बहुवचन मान लो। स्पिरिट्स माने उत्साह, अगर किसी के अंदर उत्साह रहेगा तो उसके अंदर एक ही भावना नहीं, बहुत सी भावना रहेगी आगे बढ़ने के लिए। Thanks माने होता है धन्यवाद, तो thanks बहुवचन है क्योंकि thank में एस जुड़ा भी है और बहुवचन है भी। जैसे आप thanks के साथ आर लगेगा, thank you, thank you किसी करे, thank you माने आपको धन्यवाद, एक को कहेगा, लेकिन thanks, ठीक है, ऑल ऑफ यू thanks, आप सभी को धन्यवाद। तो इस तरह से ये बहुवचन का शब्द मान लिया गया। कभी भी सब्जेक्ट की जगह thanks आ जाएगा तो बहुवचन की वर्ब लगेगा। उदाहरण देखते हैं, her spectacles are very beautiful, उसका चश्मा बहुत सुंदर है, तो स्पेक्टिकल्स के साथ आर लगा है, देखिए परीक्षा में इज लगा के दे देगा। तो सीजर्स के साथ आर लगेगा, देखिए सीजर्स आर वेरी शार्प, उसकी कैंची बहुत तेज है। आर्म्स वर गिवन माने भिक्षा को दिया गया, तो बहुवचन लगा to the beggars. Riches have wings, देखिए रिचेज के साथ भी हैव लगा है ना, ये रिचेज हैव विंग्स एक कहावत है, इसका अर्थ होता है लक्ष्मी चंचला होती है, मतलब धन जैसे किस एक हाथ से दूसरे हाथ में जाता रहता है ना, वही। तो रिचेज के साथ ये हम हैव लगा है, धन होगा, रिच माने अमीर होता है, लेकिन रिचेज माने धन, ये नाउन है। His trousers were dirty, उसके, उसके पायजामा गंदा था, ठीक है, तो वाज डर्टी नहीं कहेंगे, वर डर्टी, क्योंकि उसमें दो पार्ट रहते हैं ना पायजामा में, दो मोड़े। तो इस तरह से बहुवचन का वर्ब मतलब माना गया इसको। हिंदी में आप चाहे था कहो या कुछ भी कहो, उससे नहीं मतलब है। अंग्रेजों का जो रूल है कि बहुवचन है तो बहुवचन की वर्ब लगेगी, उसको हम कॉन्सेप्ट को समझना होता है। अगला आठवां रूल हमारा कह रहा है कुछ बीमारियों के नाम, जैसे, जैसे मम्स, दो बीमारी के नाम बताया, मम्स एंड मीजल्स। मम्स माने होता है कंठमाला का रोग या गलसुआ का रोग, ठीक, जैसे गलसुआ नुमा भी कुछ लोग कहते हैं तो उसको कंठमाला कहते हैं, और गलसुआ रोग। और इसमें मीजल्स माने होता है खसरा, खसरा एक प्रकार का रोग है। तो तथा खेल कूद के नाम जैसे जिम्नास्टिक्स माने जिम्नास्टिक एक प्रकार का खेल है, व्यायाम होता है। बिलियर्ड्स ये भी एक प्रकार का, ड्राट्स ये सब अंटे का खेल दराज में जो डाला जाता है, ठीक है, वो सब उसको कहते हैं बिल। ये जिम्नास्टिक्स, बिलियर्ड्स, ड्राट्स ये सभी खेल के नाम है। आदि का प्रयोग सिंगुलर नाउन में ही होता है, इसलिए बता दिया गया कि ये देखने में तो बीमारी के नाम यस लगा, सोचो आप कंफ्यूज हो सकते हो बहुवचन है, लेकिन है ही एक वचन।
क्योंकि ये कई बीमारी के नाम है। और ये जिम्नास्टिक, बिलियर्ड्स, डार्ट्स, ये सभी खेल के नाम हैं, तो इनको भी हम एक वचन का ही एक ही खेल है। जैसे क्रिकेट में ऐसा नहीं है लेकिन एक खेल है, उस तरह से ये भी एक खेल है, तो इसलिए इनके साथ एक वचन की वर्ब लगाइएगा। उदाहरण देखिए दिया गया द मम्स इज, मम्स साथ देखिए इज लगा इन्फेक्शस डिजीज माने कंठमाला एक संक्रामक बीमारी है। Measles has broken out in the city, खसरा शहर में फैल गया है। जिम्नास्टिक्स व्यायाम is not given enough importance in India को भारत में ज़्यादा जिम्नास्टिक को महत्व नहीं दिया गया, जिम्नास्टिक एक प्रकार का व्यायाम है। Billiard is not popular in our country, हमारे देश में बिलियर्ड्स खेल लोकप्रिय नहीं है। रूल नंबर चार नाइन कह रहे हैं एब्स्ट्रैक्ट और मटेरियल नाउन्स, भाववाचक और पदार्थवाचक संज्ञा सिंगुलर फॉर्म में ही प्रयुक्त होते हैं। मतलब जो भाववाचक संज्ञाएं हैं, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है और मटेरियल नाउन पदार्थवाचक संज्ञा, तो उनको हमेशा एक वचन में ही हम प्रयोग करते हैं, उनका प्लूरल फॉर्म नहीं बनता है। क्यों? क्योंकि हम इसको गिन नहीं सकते हैं, जब गिनेंगे तभी तो एक से ज़्यादा होगा बहुवचन ना। तो मटेरियल और एब्स्ट्रैक्ट को इसको हम गिनते नहीं हैं, ठीक है। एब्स्ट्रैक्ट मतलब कोई भाव रहता है, भाव तो भाई और अवस्था रहता है, ठीक है, ये सब गिना नहीं जाता। और मटेरियल में कोई भी पदार्थ रहता है तो पदार्थ को हम गिन के अक्सर नहीं देते हैं, तौल के या नाप के देते हैं। जैसे कॉपर मटेरियल नाउन है, काइंडनेस एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, काइंडनेस माने दयालुता, टिन एंगर माने क्रोध, टिन धातु है, सिंपैथी माने सहानुभूति, वाटर जल, मिल्क दूध, राइस चावल, आयरन लोहा, व्हीट गेहूँ, ब्रिक ईंट, स्टोन माने पत्थर। तो ये सभी मटेरियल नाउन है। तो मटेरियल नाउन को हम बहुवचन में प्रयोग नहीं करते हैं क्योंकि अक्सर हम इनको गिनते नहीं हैं। अब जैसे किसी को अगर चावल देना है तो गिन के थोड़ी दिया जाता है, ठीक है, गेहूं दिया जाता है तो बाल अलग है, बाल को तोड़कर देख सकते हैं कितना गेहूं है, लेकिन हम अक्सर तौल कर ही देते हैं। तो ये सब अनकाउंट मतलब इसलिए मान लिए गए अनकाउंटेबल, यानी कि इनको साथ एक वचन की वर्ब हम लगाएंगे, ठीक। परंतु प्लूरल फॉर्म में प्रयुक्त होने पर वे कॉमन नाउन बन जाते हैं। इनका प्लूरल फॉर्म भी हो सकता है लेकिन वो कॉमन नाउन तब बन जाएगा। जैसे करें कॉपर्स माने तांबे के सिक्के, अगर कॉपर में यस जोड़ दोगे ना तो कॉपर धातु नहीं बताएगा, वो सिक्कों को बताने लगेगा तांबा का, तो उसको हम कॉपर्स कह सकते हैं। जो भी सिक्का है तो उसको कॉपर्स कह सकते हैं। अपवाद, कभी कभी सिंपैथी का बहुवचन सिंपैथीज भी देखा जाता है, कभी कभी देखा जाता है। सिंपैथी माने सहानुभूति, हमदर्दी, तब इसका अर्थ फीलिंग ऑफ सिंपैथी, सिंपैथी की भावना हो जाएगी। अगर सिंपैथीज रहेगा तब उसका अर्थ हो जाएगा सहानुभूति की भावना, क्योंकि भावना एक से ज़्यादा भी हो सकती है, ठीक है, तो इसीलिए जो है सिंपैथीज। तो अब देखिए यहाँ इनकरेक्ट वाक्य देखिए, the my sympathy are always with the poor, मेरी सहानुभूति हमेशा गरीब के साथ है। तो 2020 में देखिए पूछा गया इंपॉर्टेंट वाक्य। तो अब यहाँ क्या आपको पता है कि सिंपैथी का बहुवचन तो सिंपैथीज लिखा नहीं जाता है, सहानुभूति केवल कहा गया ना, तो इसलिए आर हटा के इज कर देंगे।
और आई एस हटा के Y. Wheats are grown in our in in India in a large quantity. गेहूं भारत में विशाल मात्रा में उगाया जाता है, तो वीट का बहुवचन I S नहीं लगाते हैं, यस हटा दीजिए, जब यस हट जाएगा तार का इज हो जाएगा। अगला है this house is made of brick and stone, यह घर ईंट और पत्थर से बना है। तो यहाँ ईंट और पत्थर मटेरियल नाउन है, इसलिए इसका हम बहुवचन नहीं बनाते हैं, यस जोड़ के एक वचन में ही इसका हम प्रयोग करते हैं। और इस तो यहाँ सही है, यह हाउस के अनुसार नाउन की मिस्टेक इस तरह से आती है, वर्ब की भी मिस्टेक आ जाती है, ठीक, परीक्षा में। रूल नंबर टेन कह रहा है जब कोई नाउन किसी कंपाउंड वर्ड, कंपाउंड वर्ड मतलब संयुक्त शब्द जो हाइफन से जुड़ा रहता है, जो शब्द ना उसी को हम कंपाउंड नाउन कहते हैं। जैसे देखिए यहाँ टेन रूपी नोट, टेन और रूपी के बीच में हाइफन लगा है ना, इसी को हम कंपाउंड नाउन कहते हैं। एडजेक्टिव का कार्य करता है, जब कोई कम नाउन किसी कंपाउंड वर्ड में एडजेक्टिव काम करता है तो वो हमेशा सिंगुलर में प्रयोग होता है, यानी इसका हम बहुवचन बनाते नहीं हैं। क्यों? क्योंकि देखिए जैसे ए टेन रूपी नोट, यहाँ नोट नाउन है तो टेन रूपी भले नाउन है लेकिन ये एडजेक्टिव का काम करता है। दस रुपये का नोट, नोट तो बहुत है लेकिन दस रुपये का, तो वो एज ए एडजेक्टिव यूज किया जाता है, भले नाउन रहता है, इसलिए हम यस नहीं लगाते हैं। फाइव ईयर ओल्ड चाइल्ड, देखिए फाइव ईयर में भी ईयर में यस नहीं लगा, नहीं तो सोचोगे पाँच साल है तो यस लगा देगा, परीक्षा में दिया रहेगा, गलत हो जाएगा वो, क्लियर। अब यहाँ चाइल्ड नाउन है तो इसके पहले ये एडजेक्टिव काम कर रहा है। फोर मिल्क वाक, चार मील की दूरी, तो माइल में भी यस नहीं लगा है, माइल्स माने मील होता है, एक मील में एक दशमलव छः किलोमीटर होता है, सत्रह सौ साठ गज होता है। ए थ्री माइल रेस माने तीन मील की दौड़। इनकरेक्ट वाक्य दिया, he gave me five rupees note, देखिए तो इंपॉर्टेंट वाक्य इस तरह के आ जाते हैं। तो वो आप मुझे पाँच रुपये का नोट दिया, तो अब यहाँ क्या है, गलती क्या है, फाइव एक ही नोट है फाइव रुपी का ना, बीच में हाइफन से जुड़ा भी है, तो इसकी बात मतलब इसका मतलब ये है कि रुपीज में यस नहीं जुड़ेगा, लास्ट वाला नाउन है तो उसके पहले ठीक है वाला एडजेक्टिव माना जाता है, तो इसलिए यस नहीं लगाएंगे। My brother ran five miles race, मेरा भाई पाँच मील की दौड़ दौड़ा, तो यहाँ फिर रेस के पहले फाइव माइल्स ये कंपाउंड नाउन है तो इसलिए इसमें से यस हट जाएगा। रूल नंबर ग्यारह, ठीक, अब समाचार पत्रों तथा पुस्तकों के नाम तथा कुछ देशों के नाम चाहे देखने में वे प्लूरल ही क्यों ना लगें, अर्थ में सिंगुलर होते हैं। जैसे कोई भी समाचार पत्र मतलब जैसे न्यूज़पेपर का कोई नाम है, दैनिक जागरण, हिंदुस्तान टाइम्स, जो भी न्यूज़पेपर हैं, या कोई पुस्तक का नाम है तो, या कुछ देश का नाम है, ये देखने में प्लूरल ही रह-, रहते हैं, तब भी यस नहीं लगाते हैं, यानी सिंगुलर में प्रयोग होते हैं ना, इसीलिए। जैसे देखिए देश का नाम दिया गया है the United States of America, अक्सर एग्जाम में आता है, तो has made great progress in science, संयुक्त राज्य अमेरिका विज्ञान के क्षेत्र में अत्यधिक उन्नत किया है। तो यहाँ आप सोचोगे संयुक्त राज्य में कि स्टेट्स लगा है तो हैज का हैव दिया रहेगा तो आप सही मान सकते हो, तो ऐसा सही मत मानो, क्योंकि भाई देश का नाम है संयुक्त राज्य अमेरिका तो है तो एक ही वचन, इसलिए एक, एक वचन की वर्ब लगाइए। और इसके पहले दा भी लगता है, इतना ध्यान देना भौगोलिक क्षेत्र।
रहता तो द पहले, उसके पहले लगता है। दूसरा द हिंदुस्तान टाइम्स, तो ये समाचार पत्र का नाम है, इतना सोचो कि टाइम में एस लगा है तो आर कर देंगे, इज ही रहेगा। Is a leading newspaper, leading माने होता है महत्वपूर्ण समाचार पत्र या प्रमुख समाचार पत्र, फेमस समाचार पत्र, उसी को लीडिंग कहते हैं। The Arabian Nights is a famous, Arabian Nights एक प्रसिद्ध किताब है, तो ये किताब का नाम है अरबियन नाइट्स, नहीं तो सोचो कि नाइट माने रातें, अरब की रातें, तो नाइट्स है तो आर लगाया रहेगा तो गलत हो जाएगा, इज लगाना पड़ेगा, क्योंकि अरबियन नाइट्स में क्या है, अलिफ लैला की एक कहानी है सिंदबाद जहाजी की उसमें थी, और तो वही जो है उसमें दिया गया है, ये अरब देश की कहानियाँ हैं उसमें। अब देखिए रूल नंबर बारह देख लेते हैं, मीन्स पेन्स वेजेज, ये तीन नाउन आपको बताया जाना है, मीन्स पेन्स वेजेज आदि नाउन के वर्ब के प्रयोग के अनुसार सिंगुलर या प्लूरल होते हैं। इन ये दोनों में प्रयोग हो सकते हैं, सिंगुलर में भी प्लूरल में भी। तो कंडीशन जान लीजिए। मीन्स मान जब विधि या माध्यम के अर्थ में प्रयोग होता है, मीन्स माने माध्यम, जैसे मीन्स ऑफ मतलब किसी चीज़ का मीन्स माध्यम, मीन्स ऑफ मनी, धन का माध्यम, ठीक है, आ, या किस किस किसी चीज़ के माध्यम से, बाय दिस मीन्स, इस चीज़ के माध्यम से, माध्यम के अर्थ में प्रयोग होता है तो सिंगुलर या प्लूरल दोनों में किया जा सकता है। जैसे उदाहरण दिया गया है, सी अचीव्ड ग्रेटनेस, उसने महानता को स्वीकार किया, बाय दिस मीन्स माने इस माध्यम से, मतलब किसी माध्यम से उसने महानता को क्या किया, स्वीकार किया। अब यहाँ दिस मीन्स, दिस के साथ मीन्स लगा दिए तो मीन्स माने माध्यम, एक माध्यम माना जाएगा, एक वचन हो गया। अगर दीज लगा दोगे तो मीन्स माने बहुवचन हो जाएगा, इन माध्यमों से महानता को प्राप्त किया, इस तरह से अर्थ निकाला जाता है। ठीक, जब हमको पता रहेगा तो किताब के अर्थ भी हम इस तरह से निकाल सकते हैं। अब देखिए इस तरह से, क्योंकि कंप्रहेंशन क्वेश्चन करने के लिए भी हमको अर्थ अच्छे से समझना होना चाहिए कि एक वचन के बहुवचन, तो यहाँ माध्यम का अर्थ रहेगा तो एक वचन चाहे बहुवचन दोनों में मीन्स सही है। दूसरा उदाहरण दिया, every means has been tried, प्रत्येक, ठीक है, आ, प्रत्येक माध्यम का जो है क्या को अपनाया गया है, जैसे मीन्स माने माध्यम ना, प्रत्येक माध्यम को क्या किया गया है, अपना लिया गया। तो यहाँ एवरी मीन्स है तो एवरी के साथ हमेशा एक वचन का नाउन आता है, तो मीन्स एक वचन माना गया, तो इसलिए इसके साथ क्या लगेगा, हैज, ईच एवरी आइदर नाइदर के साथ एक वचन का नाउन और वर्ब लग जाती है। परंतु जब मीन्स का अर्थ आय के अर्थ में हो तो यह सदैव प्लूरल रहता है। मीन्स माने आमदनी भी होता है, तब आय जिसको कहते हैं इनकम, तो बहुवचन में हमेशा लगेगा। तो अर्थ आपको देखना, माई मीन्स आर लिमिटेड, मेरी आय सीमित है, मतलब मेरी आमदनी बहुत सीमित है, बहुत ज़्यादा नहीं है। तो यहाँ आमदनी का अर्थ है या आय का अर्थ तो हमेशा आर लगेगा, इज नहीं लगेगा। तो पेपर में आपको ये देखना है कहीं आमदनी के अर्थ में आय के अर्थ में तो नहीं है तो आपको इज लगाएगा तो आर कर देना, नहीं तो आप चाहे जो लगाएगा अर्थ के अनुसार दोनों सही है।
पेन्स का तात्पर्य है कर, कष्ट, प्रयत्न। इसके मीन्स, पेन्स, वेजेस तीन शब्द बताया गया है ना, तो मीन्स वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। माध्यम अगर उसका हिंदी आएगा अर्थ, कौन सी माध्यम से कोई काम होगा तो चाहे एक वचन बहुवचन दोनों सही है। दिस रहेगा तो मीन्स, दीज रहेगा तो मीन्स, और वो लिखा वही जाएगा, यस लगेगा। और बाकी अगर उसका अर्थ आमदनी रहेगा, आय रहेगा, तो आप हमेशा बहुवचन लगाइए। अब चलिए पेन्स का कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं। पेन्स माने होता कष्ट या प्रयत्न, जैसे पेन माने दर्द होता, कष्ट होता, प्रयत्न होता, कोशिश भी इसका एक अर्थ होता है, वही प्रयत्न। इसका सिंगुलर प्लूरल में प्रयोग होता है, माने सिंगुलर में होता है प्रयोग, इसका बहुवचन में भी होता है। जैसे ग्रेट पेन्स माने अत्यधिक कष्ट, वर टेकन माने उठाए गए, to please the manager, manager को प्रसन्न, प्लीज माने यहाँ प्रसन्न करना होगा, वर्ब की जगह है ना, मैनेजर को प्रसन्न करना गया, खुश करने के लिए अत्यधिक कष्ट अपनाए गए या प्रयत्न किए गए, आप कह सकते हो, ठीक, कोशिश किया गया कि वह मैनेजर खुश हो, खुश हो जाए, कुछ ऐसा कार्य करें। अगला है मच पेन है बीन टेकन, अत्यधिक कष्ट उठाया गया है, क्लियर। तो इस तरह से कष्ट या प्रयत्न इसका अर्थ होता है। अगला तीसरा देखते हैं, तो इसमें यही है कि मतलब ये कष्ट या प्रयत्न रहेगा तो चाहे एक वचन हो चाहे बहुवचन, दोनों वर्ब इसके साथ सही है, इसमें कोई कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं। आप लिखना चाहते हो तो अपने हिसाब से चाहे जिस वर्ब का प्रयोग करो। अब यहाँ वेजेस देख लीजिए, wages is most important for examination. Wages का प्रयोग हर एग्जाम में लगभग आ जाता है, तो इसको आप जरूर याद कर लेना, बाकी कोई इंपॉर्टेंट उतना नहीं है। वेजेस का रूप प्लूरल होता है, लेकिन अर्थ में उसके साथ सिंगुलर वर्ब या प्लूरल वर्ब आ सकता है। देखिए वेजेस के साथ जो है कह रहा है कि देखने में तो प्लूरल है, लेकिन इसके साथ वर्ब एक वचन या बहुवचन दोनों हो सकता है, यानी कि एक वचन वर्ब बहुवचन दोनों में ये प्रयोग किया जाता है। देखते हैं कैसे। जैसे पहला इनकरेक्ट वाक्य दिया है, the wages of sin are death, पाप की कमाई मौत होती है। वेजेस माने होता है मजदूरी, कमाई, ठीक है ना। अब यहाँ क्या है, ये बाइबल से लिया गया वाक्य है, मोस्ट इंपॉर्टेंट वाक्य, परीक्षा में कई बार ये आया भी है, तो इस ये इंपॉर्टेंट, यही वाक्य आ सकता है और कोई इसमें वाक्य नहीं आ सकता है, ठीक है। तो wages of sin are death नहीं, इज डेथ याद कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पाप की कमाई, तो यहाँ वेजेस को एक वचन माना गया है, तो इसलिए जो है इज लगा है। और कुछ विद्वानों का मानना है कि सिन के अनुसार ही इज लगा है, पाप की कमाई या पाप, उसको एक वचन माना गया, ठीक। तो यहाँ वेजेस को एक वचन माना गया इसलिए इज लगा, मेन कॉन्सेप्ट ये है। His wages is hundred rupees a week, उसकी आमदनी प्रति सप्ताह कितना है, सौ रुपये है, ठीक है। तो यहाँ उसकी आमदनी पारिश्रमिक बताया गया, उसका पारिश्रमिक प्रति सप्ताह सौ रुपये है, तो हिज वेजेज आर हंड्रेड. तो पारिश्रमिक का अर्थ लिया जाएगा, जैसे कोई आदमी कोई काम किया तब उसकी पारिश्रमिक दिया जाएगा या मजदूरी, तो उसमें हम क्या लगाएंगे, आर लगाएंगे। इतना ट्रिक जान लीजिए। अगर पाप की कमाई बताना है तो उसमें हम एक वचन की वर्ब लगाएंगे, अगर पारिश्रमिक बताना है या तो क्या लगाएंगे, पारिश्रमिक या मेहनताना जितना किया तो उस कितना है महीने वाइज या हफ्ते वाइज, तो उसमें हम बहुवचन की वर्ब इस तरह से लगा देना। ये पहला वाक्य मोस्ट इंपॉर्टेंट है फॉर एग्जामिनेशन।
अगला है तेरहवां, ब्रदर, क्लाथ, फिश, ये तीन नाउन बताए जा रहे हैं आपको। आदि कुछ नाउन ऐसे हैं जिनका प्लूरल दो रूप में होता है, दो तरीके से इसका प्लूरल बनता है और दोनों के भिन्न भिन्न अर्थ होते हैं, अर्थ दोनों के भिन्न होते हैं। जैसे देखिए पहला दिया ब्रदर, इसका बहुवचन ब्रदर्स होता है, तो इसका अर्थ होता है सन्स ऑफ सेम पेरेंट्स, एक ही माता पिता के पुत्र रहेंगे तब ब्रदर का बहुवचन ब्रदर्स होगा। आगे है ऑल द, जैसे उदाहरण इसका दिया गया, all the brothers are living in peace, सभी भाई शांति से रह रहे हैं, तो भाई सगे भाई हैं, सब शांति से रह रहे हैं। दूसरा है जब इसका बहुवचन ब्रदरेन होता है तो एक ब्रदर में ई एन जोड़ेंगे तो लास्ट वाला ई हट जाएगा तो ब्रदरेन हो जाएगा, यानी कि ई आर पूरा हटा के आर ई एन जोड़ देंगे तो ये भी नाउन बहुवचन बन जाता है। ब्रदरेन होता तो इसका अर्थ होता मेंबर्स ऑफ ए सोसाइटी, एक ही समाज के सदस्य, ठीक है, यानी सगे भाई नहीं है, समाज के सदस्य हैं, उनको भाई मान लिया गया है। जैसे कह रहे हैं वी आर ऑल ब्रदर, हम सभी भाई भाई हैं, तो भाई सगे तो है नहीं, लेकिन कई लोग पढ़ रहे हैं साथ में, तो क्या है, भाई भाई हैं, इस तरह से मान लिया गया है। नोट, ब्रदरन का प्रयोग आजकल कम होता है, मतलब प्रयोग तो इसका कम होता है, लेकिन भाई एग्जाम में अगर आ जाएगा तो करेक्ट वाक, करेक्ट रूल ही से ही उसको करना पड़ेगा। एक एग्जाम्पल और आपको बता दे रहे हैं, परीक्षा में वो आ, आ सकता है। Hindu Muslim and Sikh, Hindu Muslim Sikh and Christians all are brethren या आर ब्रदरन, ब्रदर्स दिया रहेगा, ब्रदरन करना पड़ेगा। हिंदू मुस्लिम सिख और ईसाई क्या हैं, भाई भाई, कहा कहावत कहे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में हैं भाई भाई, तो वहाँ ब्रदरन लिखा जाएगा क्योंकि भाई समाज के सदस्य हैं ये। अगला देखिए क्लॉथ का हम कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं। क्लॉथ माने होता कपड़ा, जब इसका बहुवचन क्लॉथ से होता है, क्लॉथ का दो तरह से बहुवचन होता है ब्रदर की तरह, एक तो यस केवल जोड़ दोगे तब भी हो जाएगा, तो इसका तात्पर्य होगा kinds of pieces of cloth, कपड़े की भिन्न भिन्न जातियां या टुकड़े, यानी अर्थात बिना सिले कपड़े, यानी अगर बिना सिले कपड़े का बहुवचन बनाना है तो क्लॉथ्स होगा, ठीक है, क्लॉथ्स हाउस अगर कहीं लिखा है मतलब वहाँ सिले कपड़े नहीं रखे गए हैं, वैसे पीस रखा गया। और there are various clothes in this shop, कैसे कोई कह रहा है हम इस दुकान में कई कपड़े हैं, क्लॉथ्स अगर कह रहा है तो जान लीजिए वहाँ सिले कपड़े नहीं होंगे। दूसरा है जब इसका बहुवचन क्लाथेज हो तो इसका तात्पर्य गारमेंट्स यानी पोशाकें अर्थात सिले कपड़ों से होता है। जैसे we wear warm clothes in winter, हम जाड़े में गर्म कपड़े पहनते हैं, तो भाई बिना सिले तो पहने पहनेंगे नहीं, तो इस तरह से क्लॉथेज होगा। अगला है फिश का भी कॉन्सेप्ट देख लीजिए। जब सभी मछलियों को मिलाकर एक समूह में कलेक्टिवली यानी कि समूह में देखा जाता तो या भोजन के रूप में देखा जाता तो इसका प्लूरल फिश ही रहता है, यानी फिश का बहुवचन फिश ही रहता है। कब? अगर सभी मछली को मिलाकर इसे समूह में बताया जाए कि भाई तालाब में मछलियाँ हैं, कुछ भी है, और या फिर भोजन के रूप में कि वह भोजन में मैं दो मछली खाया, तीन मछली खाया, एक खाया, कुछ भी खाया, तो हमेशा क्या रहेगा, प्लूरल भी बनाओगे तो फिश ही रहेगा। उदाहरण, the sea abounds in fish, समुद्र में मछलियाँ हैं, तो ये अबाउंड्स इन माना होता है अधिक मात्रा में पाया जाना, समुद्र में अधिक मात्रा में मछली पाई जाती हैं या मछलियाँ हैं, ठीक।
अब देखिए अबाउंड्स इन माने तो भरपूर मात्रा में होना, बहुत ज़्यादा होना, बहुत सी मछलियाँ। I had fish in the lunch, दोपहर के भोजन माने मछली खाई। यहाँ हैड माने क्या होगा, ईट का थर्ड फॉर्म, सेकंड फॉर्म है यहाँ आइट, चाहे आई आइट फिश कहो या हैड फिश कहो या टेक का सेकंड फॉर्म टुक फिश, तीनों का प्रयोग खाने पीने के लिए होता है आजकल, इतना ध्यान देना, ठीक। ईट का भी प्रयोग होता है, टेक का प्रयोग होता है, हैव का भी प्रयोग होता है, तो हैव का सेकंड फॉर्म यहाँ हैड, तो उसी हिसाब से आ गया खाई। I had माने मैंने खाई, क्या खाई, फिश इन द लंच। तो यहाँ देखिए लंच भोजन के रूप में मछली बताया जा रहा है और कलेक्टिवली बताया गया पहले हम सामूहिक रूप से, तो इसलिए यहाँ बहुवचन फिश ही रहेगा। भाई मछलियाँ, मछली खाए मतलब एक से ज़्यादा मछली, तब भी फिश ही रहेगा। दूसरा दिए जब मछलियों को अलग अलग रूप में देखा जाता है तो इसका बहुवचन फिशेज हो जाता है। मतलब वही मछली अगर अलग अलग रूप में जैसे गिन के बताओगे तो बहुवचन उसका फिशेज हो जाएगा। जैसे there are ten fishes in the basket, टोकरी में दस मछलियाँ हैं। भाई कोई आदमी बेचने आया मछली टोकरी में रख के दस मछली रखा है, तो वहाँ आप दस का कन्फर्म है ना, तो बहुवचन संख्या बता रहे हो तो आप वहाँ लगाओगे, ठीक। संख्या अगर one two three four five नहीं दिया है, वैसे किसी तालाब में है, समुद्र में है, ये सब बताना है तो आप मत लगाइए फिशेज। भोजन में बताना है कि मैं भोजन में मछली खाया या दो मछली खाया, दस मछली खाया, उससे नहीं मतलब है, नहीं लगेगा वहाँ भी, ठीक। अब रूल नंबर चौदह हमारा क्या कह रहा है कि अभिवादन में रिगार्ड्स या कॉम्प्लीमेंट्स का प्रयोग किया जाता है। रिगार्ड्स या अभिवादन मतलब जैसे किसी को नमस्ते कहना, ये सब हाय हेलो कहना, ये सब अभिवादन है ना। तो रिगार्ड्स या कॉम्प्लीमेंट्स मतलब जैसे प्रणाम होता है, ठीक है, किसी को प्रणाम या नमस्ते कहते हैं। तो देखिए convey my best regards to your parents, अपने माता पिता से मेरी तरह से प्रणाम कह देना, नमस्ते कह देना। कुछ लोग कहते हैं ना हमारी तरफ से उनको नमस्ते बोल देना, तो यहाँ आपको पेपर में ये ध्यान देना कि रिगार्ड दे देगा, कन्वे माय बेस्ट, कन्वे माने कह देना, संदेश का ना, तो रिगार्ड रहेगा, रिगार्ड में यस आपको जोड़ना पड़ेगा क्योंकि रिगार्ड माने मानना या ध्यान से देखना होता है। तो यहाँ नाउन है तो यस जोड़ देंगे आप पेरेंट्स, या कम, या ऐसे भी कह सकते हैं कॉम्प्लीमेंट्स भी कह सकते हैं, कॉम्प्लीमेंट आएगा तो कॉम्प्लीमेंट्स कह देना क्योंकि किसी कहने की बात रहेगा तो कॉम्प्लीमेंट्स या रिगार्ड्स लाता। रूल नंबर हमारा पंद्रह करा, वर्ड, वर्ड माने शब्द या शब्द, प्रतिज्ञा या वचन के अर्थ में सिंगुलर तथा वर्ड का अर्थ क्या होता है, शब्द होता है, प्रतिज्ञा होता है या वचन होता है, ठीक। लेकिन देखिए यहाँ क्या बताया, वर्ड शब्द, यानी कि जो वर्ड अंग्रेजी का वर्ड है, ये शब्द है, उसको बता रहे हैं कि प्रतिज्ञा या वचन के अर्थ में सिंगुलर तथा शब्द के अर्थ में प्लूरल होता है। एक तो वर्ड माने शब्द होता है, एक वर्ड माने होता है वचन के शब्द या प्रतिज्ञा के शब्द, तो कह रहे हैं कि इसके अर्थ में प्लूरल होता है, वचन के अर्थ में सिंगुलर होता है और शब्द के अर्थ में प्लूरल होता है। जैसे देखिए उदाहरण, he did not keep his word, वह अपनी प्रतिज्ञा नहीं पूरा किया। एक बात ध्यान देना, कीप वर्ड माने होता है प्रतिज्ञा पूरा करना या वचन पूरा करना, ठीक।
तो अब यहाँ कीप माने पूरा करना भी होता है, रखना भी होता है वैसे वर्ड माने शब्द, यानी अपने शब्द को नहीं रखा, मतलब वचन के शब्द को नहीं रखा, यानी प्रतिज्ञा पूरा नहीं किया। तो यहाँ प्रतिज्ञा से मतलब देखिए कोष्टक में दिया है ना वर्ड माने प्रतिज्ञा, प्रतिज्ञा को नहीं रखा यानी नहीं पूरा किया। दूसरे में है there are seven words in the sentence, वाक्य में सात वाक्य, देयर आर सेवन वर्ड्स माने सात शब्द हैं इन द इन दिस सेंटेंस माने इस वाक्य में। तो अब यहाँ क्या शब्द बताया जा रहा है कि वर्ड माने शब्द होगा ना, वैसे भी गिनोगे एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात ही शब्द लिखा भी गया है, तो वही शब्द का अर्थ है। तो आपको अपने हिसाब से जैसे कहीं लिखना है कि वर्ड माने वचन पूरा करना, प्रतिज्ञा पूरा करना, तो आप वर्ड में एस ना लगाइए। शब्द का अर्थ एक से ज़्यादा शब्द हैं तो वर्ड में एस लगा दीजिए, ठीक। रूल नंबर हमारा सोलह क्या कह रहा है, कुछ नाउन के प्लूरल निम्नलिखित हैं, विद्यार्थी याद कर लें। यहाँ तो कुछ बहुवचन दिया है, आप इसको जान भी रहे हैं, लेकिन फिर भी हम एक बार हम स्पीडली पढ़ते चले जा रहे हैं। ध्यान देना कि टूथ का बहुवचन टीथ होता है, कैसे होता है हम थोड़ा सा क्लियर कर दें। डबल ओ को डबल ई कर दें, अंदर के स्वर को बदल देंगे तो बहुवचन हो जाएगा। फुट का फीट हो जाएगा, और, और देखिए चीफ का बहुवचन यस जोड़ के चीफ्स हो जाएगा, चीफ माने मुखिया या प्रमुख, फुट माने फुट होता है, पैर भी होता है। पासर बाई माने राहगीर या गुजरने वाला, तो पासर्स बाई मुख्य शब्द में इसमें यस लगाएंगे। माउस माने चूहा, तो माइस माने चूहे, ओ यू एस सी के आई सी एम बदल देंगे हम। चाइल्ड में आर एन जोड़ के चिल्ड्रन कर देंगे। हुफ माने खुर, हुफ्स हो जाएगा, जैसे गाय भैंस बकरी का खुर। आक्स माने बैल, तो ई एन जोड़ देंगे तो आक्सन बैल हो जाएगा। एक्सिस माने जो होता है धुरी, देखिए ग्रीक भाषा से आए हैं, विदेशी भाषा के शब्द हैं, तो इसमें आई एस को ई एस में बदल देंगे तो एक्सीज। गूज का गीज डबल ओ डबल ई कर देंगे। कलहंस चिड़िया इसको कहते हैं। लुकर आन माने दर्शक होता है, लुकर सान हो जाएगा। स्टेप डॉटर माने सौतेली पुत्री, तो स्टेप डॉटर्स कह देंगे। स्टेप, हाँ, मैन ऑफ वार माने होता है योद्धा, तो मैन ऑफ वार हो जाएगा। कमांडर इन चीफ माने मुख्य सेनापति, तो कमांडर्स इन चीफ हो जाएगा। इंस्पेक्टर जनरल ये पद होता है, ठीक है, तो इंस्पेक्टर जनरल हो जाएगा, ठीक है, दरोगा जो होते हैं। लाउस, लाउस माने जुआ या ढील जिसको कहते हैं, तो लाउस का लाइस हो जाएगा, जैसे माउस का माइस होता है। एम ए जैसे डिग्री है, एम ए है, बी ए है, एम एस सी है, बी एस सी है, तो इसका बहुवचन अगर कोई पूछ ले क्या होगा, तो आप क्या करना है, इसी डिग्री में एपोस्ट्रोफी एस लगा देना, तो बहुवचन मान लिया जाएगा। अगर कहीं एमेज लिखा गया, जैसे I have done एमेज, मैं एम ए किया हूँ, एक से ज़्यादा बार किया हूँ, जैसे मैं दो बार एम ए किया हूँ हिस्ट्री से, इंग्लिश से, जैसे मान लीजिए किया हूँ तो दो एम ए किया हूँ ना, तो एमेज कहूँगा, I am एमेज, मैं एम ए किया हूँ एक से ज़्यादा बार। ब्रदर इन ला, तो ब्रदर्स इन ला होगा, ब्रदर्स इन ला माने साला या बहनोई दोनों होता है। सन इन ला माने दामाद होता है, तो सन्स इन ला हो जाएगा। चलिए आई होप नाउन समझ में आ गया। अब नाउन से रिलेटेड है पजेसिव केस। पजेसिव केस किसे कहते हैं, जैसे उसको भी हम देख लेते हैं तो ताकि चैप्टर फिनिश हो जाए। पजेसिव केस किसे कहते हैं, अब चलिए इसके बाद पजेसिव केस पढ़ते हैं। तो पजेसिव केस का प्रयोग कई प्रकार से हो सकता है। सभी रूल एक है, सब जीवधारियों के साथ एपोस्ट्रोफी एस लगाने से, मतलब कोई भी जीवधारी रहेगा तो उसमें, उसमें हम एपोस्ट्रोफी एस लगाते हैं। पजेसिव केस माने होता है संबंधवाचक कारक या अधिकारवाचक कारक, इसमें किसी पर अपना संबंध या अधिकार बताना हो तो एपोस्ट्रोफी एस लगा देते हैं। हिंदी में इसका अर्थ होता है का, का के की।
अब जीवधारियों के साथ एपोस्ट्रॉफी एस लगा, लगाने में एपोस्ट पजेसिव केस का प्रयोग कहाँ होता है? जीवधारी मतलब जो भी सजीव रहेगा तो उसमें हम का के की अंग्रेजी क्या लगाएंगे? एपोस्ट्रॉफी एस। नहीं तो वैसे ऑफ माने भी का के की होता है, लेकिन एपोस्ट्रॉफी एस कहाँ लगाएंगे? सजीव के साथ, जीवधारी के साथ। जैसे काउज टेल माने गाय की पूंछ, इज वेरी लॉन्ग बहुत लंबी है। सीताज हाउस हस्बैंड, सीता का पति। Sohan pen has been lost, तो कहते ठीक है सोहन की कलम खो गई है, सीता का पति टीचर है। तो इस तरह से सोहन भी सजीव है, सीता, काउ, ये सभी के साथ एपोस्ट्रॉफी एस लगा है। और आगे दिया गया सिंगुलर नाउन में प्रथम एपोस्ट्रॉफी चिन्ह और इसके बाद यस लगाया जाता है, यानी कि एक वचन का नाउन रहेगा तो पहले एपोस्ट्रॉफी चिन्ह लगेगा फिर यस, और प्लूरल में यस, प्रथम यस और इसके बाद एपोस्ट्रॉफी लगाया जाता है। यदि उसका प्लूरल यस पर समाप्त होता है तो जैसे बॉयज़ बुक, जैसे लड़के की किताब, बॉयज़ स्कूल लड़कों का स्कूल, यानी कि ध्यान दीजिए जैसे बॉय एक वचन है ना, लड़के का स्कूल, एक लड़के की, की किताब बताना होगा तो बॉय में एपोस्ट्रॉफी एस लगेगा, लेकिन पहले से मान लीजिए यस है, बॉयज है जैसे, तो एपोस्ट्रॉफी लगा रहा तब केवल एपोस्ट्रॉफी लगाएंगे, बाद में यस नहीं लगाएंगे, क्योंकि पढ़ना तो वही है बॉयज स्कूल, बॉयज स्कूल तो पढ़ोगे नहीं। इसी लिए आप सुने होंगे गर्ल्स कॉलेज, गर्ल्स कॉलेज नहीं कहते हैं, गर्ल्स कॉलेज माने लड़कियों का विद्यालय। तो यानी पहले से यस है तो आप मतलब केवल एपोस्ट्रॉफी लगाइए, नहीं है तो आप दोनों लगाइए, एक वचन हो चाहे बहुवचन हो, ठीक। दूसरा रूल हमारा करा पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट के साथ, यानी बेजानदार चीज़ों को जानदार बनाने पर भी एपोस्ट्रॉफी एस लगता है। पर्सनिफाइड एक अलंकार होता है, पर्सनिफिकेशन मानवीकरण अलंकार। तो पर्सनिफाइड माना होता है मानवीकृत, यानी जिसको मतलब रहता तो नहीं है मानव, लेकिन मानव की तरह उसको बताया जाता है, तो उसको पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट कहते हैं, बेजानदार चीज़ कहते हैं। तो उसके साथ भी हम एपोस्ट्रॉफी एस लगा लेते हैं क्योंकि मानव की तरह बताते हैं। जैसे उदाहरण नेचर्स लॉ माने प्रकृति का नियम, तो नेचर को भी हम भगवान मानते हैं, प्रकृति, ठीक है, प्रकृति का नियम तो मानव की तरह आदमी का नियम होता है ना, लेकिन प्रकृति का नियम। फार्चून्स फेवर माने फेवरेट माने भाग्य का पक्ष, तो आदमी पक्ष होता, फेवरेट माने प्रिय, सॉरी भाग्य का प्रिय, तो आदमी प्रिय होता है, यहाँ भाग्य का प्रिय बताया जा रहा। ड्यूटीज काल कर्तव्य की पुकार, आदमी पुकारता लेकिन यहाँ कर्तव्य पुकार रहा है। डेथ एट डेथ डोर मृत्यु का दरवाजा, आदमी के घर के दरवाजा होता है लेकिन यहाँ मृत्यु का दरवाजा बताया जा रहा। तो ये सब पर्सनिफाइड हैं, इनके साथ भी एपोस्ट्रॉफी एस लगेगा, तो आप याद कर लेना nature, fortune, duty, death. Time, space, weight, ये तीन शब्द याद कर लेना। टाइम माने समय, स्पेस माने अंतरिक्ष होता है या स्थान भी होता है, वेट माने वजन होता है। प्रकट करने वाले नाउन के साथ भी हम एपोस्ट्रॉफी एस लगा देते हैं। जैसे उदाहरण ए डेज मार्च माने एक दिन का मार्च, जैसे मार्च जो सैनिक लोग आगे बढ़ते हैं ना, मार्च उसको कहते हैं, ये महीना नहीं है, एक दिन का मार्च जो परेड करते हैं सैनिक लोग। तो यहाँ समय बताया जा रहा है। ए पाउंड्स वेट माने एक पाउंड का वजन, पाउंड एक मापने इकाई है।
थ्री डेज लीव माने तीन दिन की छुट्टी, ए मीटर्स लेंथ माने एक मीटर की लंबाई। तो ये सभी क्या है, ये दूरी देखिए बता रहा है एक मीटर की लंबाई। तो ये सभी समय, दूरी, वजन बताने वाली चीज़ों के साथ एपोस्ट्रोफी एस लग जाता है। कुछ परिचित फ्रेजेज के साथ भी एपोस्ट्रोफी एस लगता है, जैसे ये ईडियम्स एंड फ्रेज पढ़ेंगे मुहावरे, तो उसमें पहले से यस लगा रहा था तो उसको हम हटा नहीं सकते हैं, पेपर में अगर हटाया है तो आपको लगाना पड़ेगा। जैसे उदाहरण एट हिज फिंगर्स इन माने हर समय याद, फिंगर माने अंगुली, अंगुलियों पर अंत हो यानी किसी चीज़ के, यानी कि हर समय याद है। एट आर्म्स लेंथ माने भुजा की दूरी, मतलब वैसे भुजा की दूरी मतलब इसका मतलब होता है पास होता है, ठीक है। और एट वंस विट्स इंड माने होता है किंग कर्तव्य विमूढ़, किंग कर्तव्य विमूढ़ मतलब इसे चकरा जाना, दूसरी हिंदी होती है। देखिए एट आर्म्स लेंथ माने होता है दूर होता है, मैं थोड़ा सा बोलने में भूल गया था। एट आर्म्स लेंथ माने होता है दूर, एट हैंड एक होता है फ्रेज, उसका मतलब होता है पास, आपके एक्सीलेंट में दिया भी गया है। एट हैंड माने पास, एट आर्म्स लेंथ माने दूर, ठीक। तो ये सभी क्या है कि इनके साथ ये, ये एपोस्ट्रोफी एस लगता है। रूल नंबर टू, जिन संज्ञाओं के अंत में सी ई या एस हो तथा अंत में सेक हो तो उनमें केवल एपोस्ट्रोफी एस लगाते हैं, ठीक। अगर कोई ऐसी संज्ञा दिखाई पड़ेगी जिसके अंत में सी ई है या यस है तो उसमें सेक और उसके अंत में सेक हो, सेक का अर्थ होता है लिए, तो उसमें केवल एपोस्ट्रोफी एस लगाते हैं, यस नहीं लगाते हैं, केवल एपोस्ट्रोफी लगा देते हैं बस, यस नहीं। उदाहरण फॉर कॉन्साइंस सेक, अंतरात्मा के लिए, फॉर जस्टिस सेक, न्याय के लिए, गुडनेस सेक, भलाई के लिए। तो यहाँ सेक माने लिए, एपोस्ट्रोफी माने क्या होगा, क्योंकि सी ई से सा की आवाज़ आ जाती है, डबल एस रहेगा तब सा की आवाज़, यानी सा की आवाज़ आ गई तो अलग से एस लिखने की जरूरत नहीं होती है। रूल नंबर तीन हमारा कह रहा है जब, ठीक है, जब इस पुरुष स्त्री बच्चों, ठीक है, बच्चों के लिए नाउन बहुवचन में हो, जब पुरुष स्त्री बच्चों के लिए नाउन किस में हो, बहुवचन में हो, लेकिन उसके अंत में यस नहीं लगा हो तो उसमें यस लगता है, ठीक। ये बता रहे हैं कि पुरुष स्त्री बच्चों के लिए नाउन कोई आया हो बहुवचन में हो और लेकिन उसके अंत में यस नहीं लगा हो तो यस लग जाता है, ठीक। बहुवचन है, नहीं लगा यस तो हम लगे यस लगा देते हैं। उदाहरण वोमेन्स क्लब, तो उन औरतों का क्लब, तो वोमेन बहुवचन है तो एपोस्ट्रोफी के साथ यस भी इसमें लगेगा क्योंकि पहले से नहीं लगा है। बॉयज़ गर्ल्स में पहले से लगा था तो नहीं लगाते थे, लेकिन वोमेन में लगेगा। चिल्ड्रन में भी देखिए बहुवचन है तो ये एपोस्ट्रोफी के साथ यस भी हम लगा देंगे, चिल्ड्रंस लाइब्रेरी, बच्चों का पुस्तकालय। रूल नंबर चार करें, कंपाउंड नाउन में अंतिम शब्द के साथ यस लगाकर पजेसिव बनाते हैं, ठीक है। जैसे कंपाउंड नाउन में जो हाइफन से जुड़ा रहता है, जैसे this is my sister in law's house, या मेरे सिस्टर इन लॉ का घर है, ठीक है। सिस्टर इन लॉ माने भाभी भी होता है, साली भी होता है, साली या तो साली हो जाए, साली का घर है, ठीक है ना, कि भाभी का घर है तो अपना भी है, तो ऐसा तो कोई कहेगा नहीं, ये मेरी साली का घर है, सिस्टर इन लॉ माने साली भी होता है। तो ये इस तरह से यहाँ देखिए सिस्टर इन लॉ इतना बड़ा कंपाउंड शब्द है ना, तो लास्ट में एपोस्ट्रोफी एस लगेगा।
पांचवा रूल करना, जब कोई वस्तु दो नर या नारी के साझे की होती है तो यस बाद वाले नाउन में लगाते हैं। जैसे कोई भी वस्तु रहेगा, जैसे दो लोगों का रहेगा, वो एक ही चीज़ रहेगी, ठीक, तो बाद वाले में यस लगाएंगे। जैसे उदाहरण, Sita and Sarla's school is very far, Sita और सरला का स्कूल बहुत दूर है, तो कोष्ठक में ना स्कूल दोनों का है, मतलब एक ही स्कूल है, उसी में सीता भी पढ़ती है सरला भी पढ़ती है, तो इसलिए ऐसी कंडीशन में बाद वाले के साथ एपोस्ट्रोफी एस हम लगाएंगे। लेकिन दूसरा वाक्य देखिए, Mohan and Sohan slate is made of tin, Mohan और सोहन की स्लेट जो है टिन धातु से बनी है, तो दोनों की स्लेट एक ही है, मोहन सोहन मान लीजिए दो भाई हैं, दोनों एक ही स्लेट पे पढ़ रहे हैं, ठीक ना, कुछ देर वो पढ़ लेता फिर वो भी पढ़ लेता, उसे काम चल जाता, तो यहाँ दोनों, दोनों की स्लेट, तो इसलिए है एक बाद वाले के साथ एपोस्ट्रोफी एस लगा है। रूल नंबर छः देख लेना है, किंतु जब दो व्यक्तियों की अलग अलग चीज़ है तो यस प्रत्येक के बाद लगेगा। अब उसी का देखिए थोड़ा सा अलग ढंग से बताया जा रहा है कि अब तक तो एक ही क्या था तो बाद वाले के साथ लगेगा, अब दोनों का रहेगा तो अलग अलग दोनों के साथ लगेगा। उदाहरण, Mohan's and Sohan slates are very costly, देखिए उसी तरह से है, मोहन और सोहन का स्लेट्स जो है बहुत कीमती है, तो स्लेट में भी देखिए यस लगा है, इसमें के पहले वाले में देखिए दो, दोनों की स्लेट एक था तो यस भी नहीं लगा था, ये भी ध्यान देख सकते हैं आप। यहाँ के मोहन कोष्टक बताया दो अलग अलग स्लेट है, स्लेट है, स्लेट जैसे होता है ना कि तख्तीनुमा छोटा सा होता था लिखने के लिए, पहले प्राइमरी बच्चों वालों को दिया जाता था स्लेट पे लिखने के लिए, ठीक, अब तो कॉपी का प्रचलन है। अब देखिए मोहन और सोहन का स्लेट जो है बहुत क्या है, कीमती है। अब यहाँ दोनों का अलग अलग स्लेट है तो इसलिए भाई दोनों के साथ एपोस्ट्रोफी एस लगे, मोहन का भी स्लेट सोहन का भी। Shelley's and Wordsworth poems are very interesting, Shelley की और वर्ड्सवर्थ की कविताएं बहुत इंटरेस्टिंग माने रुचिकर हैं। तो यहाँ शैली अलग पोएट हैं, वर्ड्सवर्थ अलग पोएट हैं, दोनों की अलग अलग कविताएं हैं, तो ठीक, तो इसलिए दोनों के साथ एपोस्ट्रोफी एस लगा है, दोनों की अलग अलग पोएम्स देखिए बताया गया क्वेश्चन में। लास्ट रूल है डबल पजेसिव का प्रयोग कभी नहीं करना चाहिए, ये परीक्षा में आपकी आ जाएगी, इस तरह से गलत वाक्य सही करना पड़ेगा। डबल पजेसिव माने दो संबंधवाचक का प्रयोग है, जैसे दो ही बार एपोस्ट्रोफी एस लगाओगे एक ही वाक्य में तुरंत तो गलत हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए कैसे गलत हो जाएगा, कैसे सुधारना पड़ेगा। जैसे माई वाइफ्स ब्रदर्स सन, मेरे पत्नी के भाई का पुत्र हैज कमाया है, तो पढ़ने में तो सही लग रहा है, का का आ रहा है, पत्नी भी भाई सजीव है, भाई भी सजीव है, तो सजीव के साथ तो एपोस्ट्रोफी एस लगता है, आप सोचोगे सही है, लेकिन ग-, हमारा ग्रामर का रूल करा है डबल पजेसिव का प्रयोग नहीं करना चाहिए, अलाउ नहीं है। तो करोगे क्या, तो ऐसा है कि जिसमें जो पहले आ गया भाई उसको तो हम हटा नहीं सकते हैं, जो बाद में आएगा उसको हम हटा सकते हैं, तो बाद वाले एपोस्ट्रोफी एस को हम हटा देंगे। कैसे हटाएंगे, ऑफ का प्रयोग करके। तो ऑफ का प्रयोग कब करेंगे, जैसे तो बाद वाले एपोस्ट्रोफी के बाद जो रहेगा सन उसको आप पहले लिख लीजिए, फिर ऑफ लिख लेंगे तो फिर एपोस्ट्रोफी के पहले वाला, अ, सब्जेक्ट लिख देंगे, अ, सब्जेक्ट क्या पूरा लिख ही देंगे, एपोस्ट्रोफी के पहले जितना शब्द है पूरा लिख देंगे। तो the son of my wife's brother माने मेरी पत्नी के भाई का पुत्र, तो अर्थ वही आ गया ना, ऑफ से लिख दिया गया। अब एक बात यह भी ध्यान देना, ये द जो लग गया सन के पहले, यहाँ भले नहीं था, तो एपोस्ट्रॉफी एस के बाद लिखा जाने वाले नाउन के साथ द तो नहीं लगता, लेकिन वो नाउन शुरू में आ गया, तो उसके बाद देखिए ऑफ भी है, फिर नाउन है, तो ऐसी कंडीशन में of noun plus of plus noun रहता तो पहले नाउन के साथ द जरूर लगता है। तो the son of my wife's brother में हैज़ कम, इस तरह से हो जाएगा। दूसरा है my master's brother's daughter has purchased car, मेरे मास्टर के यानी गुरु के, गुरु जी के भाई की पुत्री हैज़ परचेज्ड कार, एक कार खरीदी है। तो यहाँ मास्टर भी सजी हुआ है, भाई भी सजी हुआ है, तो इस तरह से आप सोचेंगे सही है, लेकिन गलत है। इस गलत सुधारेंगे कैसे, बाद वाले एपोस्ट्रॉफी एस को हम ऑफ से रिप्लेस कर देंगे, तो, तो डॉटर जो है उस पहले हो जाएगा, बाद वाले एपोस्ट्रॉफी के बाद वाला, तो उसके बाद ऑफ लगाएंगे, फिर शुरुआत से पूरा लिख देंगे एपोस्ट्रॉफी पहले जितना। तो the daughter of my master's brother has purchased a car, तो यहाँ द तो लग ही जाएगा क्योंकि एपोस्ट्रॉफी एस के बाद नाउन के साथ द अलाउ नहीं है, ये कोई आर्टिकल नहीं, लेकिन यहाँ अलाउ है ऑफ के पहले और बाद में नाउन वैसे भी रहता है तो द हमेशा लगता है। तो अर्थ वही हो जाएगा, मेरे मास्टर के भाई की पुत्री जो है कार खरीदी। तो I hope समझ में आ गया होगा। आज की वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो में आपको इसकी एक्सरसाइज हल कराया जाएगा, आप लोग घर से करके लाइएगा, फिर मिलवा दिया जाएगा, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर लें और ऐसी यूजफुल वीडियो पाते रहें, अपने ग्रामर को बूस्ट करते रहें। और इस ये आपके एग्जाम के लिए, स्कूल के लिए, कॉम्पिटिटिव के लिए, हर एग्जाम में यूजफुल हो गए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।